S A L M Psalm, L silent है यहाँ पर। तो इस वीडियो में साम का इंग्लिश और हिंदी में क्या अर्थ और मतलब होता है जानेंगे। एग्जाम्पल से इसको सेंटेंस में यूज करके अच्छी तरह से समझेंगे। देखिए साम मतलब होता है अ सेक्रेड सॉन्ग, पोएम और prayer in the praise of God. खुदा की तारीफ में की जाने वाली या गाए जाने वाली वाला जो गीत होता है, खास करके जो बाइबल में अंकित है, उसको हम सैम बोलते हैं। तो हिंदी में साम को मतलब बोलता है, वो होता है गाना, गायन, गीत, भजन, मतलब धार्मिक गीत, गान या प्रार्थना। मतलब हर धार्मिक गीत के लिए हम आप मतलब आप साम बोल सकते हैं। साम के Synonyms आते हैं song, hymn, chorus, chant, melody, spiritual song, a holy poem और song, sacred song and it is मतलब और भी इसके Synonyms हो सकते हैं। एक एग्जांपल से हम इसको और भी अच्छी तरह से समझ लेंगे। जैसे बोलेंगे सेंटेंस में, this psalm talks about how God should be praised. मतलब वह इंग्लिश में, हिंदी में यह भजन बात करता है कि हमें भगवान की किस तरह से तारीफें करनी चाहिए। तो साम का मतलब हुआ भजन। ठीक है, तो उम्मीद है आपने साम को इंग्लिश और हिंदी में एग्जाम्पल के साथ में अच्छी तरह से समझ लिया है। Thanks for watching Educare desk.